रंग बिरंगी पत्तियों वाला यह पौधा आपके गार्डन की शोभा सालों साल बढ़ाता रहता है। ये सबसे पॉपुलर हाउस प्लांट है और ये है क्रोटोन। क्रोटोन को अपने घर में ज़रूर लगाइए। क्रोटोन एक ऐसा पौधा है जो हवा से जहरीले गैसों को सोखने की क्षमता रखता है। ऐसी मान्यता है कि इन्हें बेडरूम में रखने से घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है। क्रोटोन के पौधे में हवा को शुद्ध करने की अद्भुत क्षमता होती है और यह हवा में मौजूद हानिकारक तत्वों को सोख लेता है। क्रोटोन एक ऐसा पौधा है जिसे ज़्यादा मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं है, बहुत आसानी से आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं, इसकी कटिंग भी लग जाती है। लेकिन बरसातों में अक्सर क्रोटोन की पत्तियाँ सूख करके गिरने लगती हैं या फिर कई बार देखा है मैंने कि बरसात में क्रोटोन मरने लगता है। आज के वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ कि क्रोटोन की केयर किस तरीके से करेंगे, किन ज़रूरी बातों का ध्यान रखेंगे जिससे आपके क्रोटोन की पत्तियाँ कभी नहीं सूखेंगी। सबसे पहली चीज़ ये है कि क्रोटोन के जो लीव्स हैं, पत्ते हैं, इनको क्लीन रखना होगा। इन्हें आप यदि क्लीन नहीं करेंगे तो बहुत जल्द ये मुरझा करके गिरने लगते हैं। जो कुछ भी खाद या पानी आप देते हैं वो सोखने की क्षमता भी इनमें नहीं रहती है। इनमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया भी अच्छे से नहीं हो पाती है, जिससे आपका पौधा बहुत जल्दी अनहेल्दी दिखने लगता है। इस पौधे को जब आप लगा रहे हैं, बहुत बड़े कंटेनर में ना लगाएं, हमेशा ध्यान रखें पाँच से दस इंच के कंटेनर में लगाएं, क्योंकि इस पौधे को ओवर वाटर पसंद नहीं है। यदि आप बहुत बड़े कंटेनर में लगा देंगे तो कई बार मिट्टी में वाटर लॉक्ड होने की वजह से इसके पत्ते कुछ इस तरीके से सूखे हुए नज़र आएंगे। इस पौधे को आउटडोर और इंडोर दोनों जगहों पे ग्रो किया जा सकता है। यदि इस पौधे को आप अभी अपने घर में लगा रहे हैं तो ये ज़रूर ध्यान रखें कि सॉइल मीडिया बहुत ही वेल ड्रेन होनी चाहिए, यानी 50% गार्डन सॉइल में आप 30% सैंड और 20% कंपोस्ट ज़रूर मिला लें। ये जो चीज़ मैं आपको करके दिखा रही हूँ, सबसे इजी टेक्निक होता है जो हम नहीं करते हैं और वो है रोटेशन। यदि इस पौधे को एक जगह पे आप लगा देते हैं, मान लीजिए यहाँ मैंने लगा दिया और एक साइड से धूप या रोशनी मिल रही है और इसे हमने रोटेट नहीं किया यानी घुमाया नहीं, तो पौधा एक तरीके से उस तरफ झुकता जाएगा और लेगी हो जाएगा। इसलिए इस पौधे को हर वीक आप या 10 दिनों पे कोशिश करें कि इसे रोटेट करें, इसके गमले को रोटेट करें। इससे क्या होगा कि बराबर मात्रा में चारों तरफ से धूप या रोशनी मिलती जाएगी। देखिए ये भी एक क्रोटोन का पौधा है और ये झुक गया है। मैं इसका रीज़न बताती हूँ कि क्यों ये पौधा झुका हुआ है। वैसे तो क्रोटोन को ओवर वाटर नहीं पसंद है, लेकिन कई क्रोटोन के ऐसे पत्ते होते हैं जिन्हें यदि आप पानी कम देते हैं या फिर वो स्ट्रेस में जाते हैं तो अपनी पत्तियों को नीचे झुका देते हैं। फिर आप जैसे ही पानी देते हैं उसके आधे घंटे बाद आप देखेंगे वो पत्तियां वापस से टाइट हो गई हैं और सही हो गई हैं। ये वही पौधा है। इसमें ओवर वाटर तो नहीं करना है, लेकिन अंडर वाटर भी नहीं रखना है, यानी पानी की टेक्निक का बहुत ध्यान रखना है। देखिए ये पौधा धीरे धीरे उठने लगा है क्योंकि अभी से 20 मिनट पहले मैंने इसे पानी दिया था। और ये जो पौधे होते हैं इनमें यदि आप ओवर वाटर करते हैं तो उसका क्या नुकसान होगा। सबसे पहले पत्तियां गिर जाएंगी, अंडर वाटर करेंगे तो पत्तियां झुक जाती हैं और थोड़े टाइम के बाद अपने स्ट्रेस को शो करती हैं। बहुत ज़्यादा अंधेरे में यदि आप इसे रखते हैं जहां बिल्कुल फिल्टर्ड सनलाइट भी नहीं है, तो ये जो कलर निकल के आया है लीव्स का, ये निकल कर नहीं आएगा, लीव्स बिल्कुल केवल ग्रीन नज़र आएंगी। तो इन्हें फिल्टर्ड सनलाइट में रखना ज़रूरी है। गर्मी में इस पौधे को ओपन में आप ना रखें, ऐसी जगह पे रखें जहाँ की सुबह की या तो धूप मिल जाए या इवनिंग की धूप मिल जाए। मेरे पौधे को चार बजे के बाद की धूप मिलती है। ओवर वाटर ना करें और समय पर इस पौधे की कटाई छटाई करते रहें। अब बात कर लेते हैं फर्टिलाइज़र की। तो इस पौधे को कभी भी आप नाइट्रोजन युक्त खाद दीजिए। हर एक पंद्रह दिनों पर आप इसे किसी भी प्रकार के कंपोस्ट से फीड करें। या तो आप गाय के गोबर की खाद ले सकते हैं, या फिर आप किसी प्रकार का जाइम ले सकते हैं, सीवीड के ग्रेनुअल्स ले सकते हैं, या फिर वर्मी कंपोस्ट सबसे बेस्ट है। यदि इस पौधे को न्यू लगा रहे हैं तब भी आप वर्मी कंपोस्ट या इसी प्रकार के कंपोस्ट का आप एक मिक्स मिश्रण तैयार कर सकते हैं। यदि इस पौधे में ड्राई है और यदि आपको पानी देना है तो इसे पानी में घोल करके दे सकते हैं, वो सबसे बेस्ट होता है। लेकिन मेरे पौधे में अभी मिट्टी गीली है इसलिए मैं ड्राई फॉर्म में दे रही हूँ। उसके बाद आप क्या करेंगे, चाय पत्ती एक चम्मच आप पानी में रात भर भिगो दीजिए और अगले दिन उसे छान करके उसके पत्तियों पर स्प्रे कर दीजिए। इससे क्या होगा कि चाय पत्ती में जो एसिडिक चीज़ें होती हैं वो आपके पौधे को स्वस्थ भी बनाएंगी और इसकी पत्तियां बहुत ही क्लीन रहेंगी। पत्तियों का क्लीन होना ज़रूरी है। अब यदि आपके यहाँ बरसात हो रही है तो बरसात में इसे ओपन में ना रखें। यदि एक बरसात का पानी मिल गया तो कुछ इस तरीके से पत्तियां ड्राई हो जाएंगी जैसे मेरे पौधे की हुई हैं। तो आप बेहतर है इसे बरसात में बचा करके रखें। यदि आप इसकी कटिंग लगाना चाहते हैं तो सेमी वुड कटिंग ले सकते हैं, बिल्कुल नई कटिंग कभी भी नहीं लगेगी। सिंपली आप गार्डन सॉइल में लगा दीजिए, बहुत जल्दी इसकी रूट्स बन जाएंगी। और उसके बाद एप्सम सॉल्ट से स्प्रे करते रहें या चाय पत्ती वाली जो खाद बताई उससे आप स्प्रे करते रहें। इन सभी खाद को पंद्रह दिनों पर ही रिपीट करना है, जल्दी जल्दी रिपीट नहीं करना है। एक तो क्रोटोन को एसिडिक सॉइल चाहिए, लेकिन कभी भी ओवर फर्टिलाइज और ओवर वाटर से इसके पत्ते झुकने लगते हैं, मुड़ने लगते हैं। मुझे उम्मीद है आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।
और gardening से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। अभी बरसातों में आप अपने क्रोटोन को ट्रिम कर सकते हैं, यानी कि हल्की ट्रिमिंग दे करके आप इसे शेप में ला सकते हैं। यदि पत्तियां बहुत ओल्ड हो गई हैं तो वो अपने आप गिरती हैं, इसलिए कभी-कभी पत्तियों का गिरना नेचुरल होता है।